हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Khushi Star Foods में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips जो मेरे तो काफ़ी काम आते हैं और मैं उम्मीद करती हूँ ये आपके भी काम आएंगे। टिप्स यूज़फुल लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर करें। तो आइए आज की पहली टिप देखते हैं। यदि आप बिगनर हैं और सर्दियों में आटा गूंथने में आपको काफ़ी प्रॉब्लम होती है, आटा अच्छे से गूंथता नहीं है, काफ़ी टाइम लग जाता है, आटा एकदम सॉफ्ट नहीं लगता, यदि ऐसे आटे से हम रोटियां बनाते हैं तो रोटियां भी हमारी सॉफ्ट नहीं बनती। तो इसके लिए एक सिंपल सा तरीका है। वैसे तो ये टिप सभी के लिए यूज़फुल है, लेकिन जो बिगनर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही यूज़फुल है। देखिए, सर्दियों में आटा ना गुनगुने पानी से गूंथना चाहिए। गुनगुने पानी से आटा गूंथते हैं तो आटा बहुत ही जल्दी लग जाता है और जिस भी बर्तन में हम आटा गूंथ रहे हैं ना उसमें बिल्कुल भी नहीं चिपकता। गुनगुने पानी से आटा गूंथने से आटा एकदम सॉफ्ट लगता है और जब हम रोटियां बनाएंगे तो रोटियां भी हमारी एकदम सॉफ्ट बनेगी। आटा गूंथने के बाद आप इसके ऊपर एक चम्मच ऑयल लगा दें। घी नहीं लगाना है, घी लगाएंगे तो आटा सख्त हो जाएगा। तो आप ऑयल लगा देंगे, आटा एकदम सॉफ्ट रहेगा, रोटियां बनाएंगे, रोटियां भी एकदम सॉफ्ट बनेगी। तो सर्दियों में ना आटा आप गुनगुने पानी से गूँथें, इससे आपका समय और मेहनत दोनों बचेगी। आपकी रोटियां एकदम सॉफ्ट, फूली फूली बहुत ही अच्छी बनेगी। I hope कि ये टिप आपको यूज़फुल लगी होगी। टिप यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। कच्ची हल्दी के हेल्थ बेनिफिट के बारे में तो आप सभी जानते हैं कि कच्ची हल्दी खाना हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद है। जिन लोगों के जोड़ों में दर्द, घुटनों में दर्द रहता है, उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और कच्ची हल्दी ना सर्दियों में भरपूर मात्रा में आती है, तो जितना हो सके हमें इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए। लेकिन कई लोग कच्ची हल्दी खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते और कई बार हम भी बनाने में आलस कर जाते हैं कि इसको बनाने में ज़्यादा तामझाम करना पड़ता है, इसके चक्कर में हम बनाते नहीं हैं। लेकिन आज मैं आपको एकदम सिंपल सा तरीका बता रही हूँ, कुछ ही मिनटों में आप ये हल्दी की चटनी बनाकर खा पाएंगे। तो इसके लिए देखिए मैंने 250 ग्राम के लगभग कच्ची हल्दी ली थी। हल्दी को छील कर अच्छे से धोकर महीन वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है और आइए अब चटनी बनाएंगे। तो फ्लेम ऑन करके पैन चढ़ा दिया है मैंने। पैन में एक बड़ा चम्मच देसी घी गरम किया है। घी के गर्म होते ही आधा छोटा चम्मच जीरा डालें, जीरे को चटकने दें। एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम टू हाई रखें और अब इसमें ग्रेट की हुई हल्दी डालेंगे। हल्दी को हम महीन वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं ना, ज़्यादा अच्छा रहता है, बच्चे भी आसानी से खा पाएंगे। और अब कंटिन्यू चलाते हुए हल्दी को हम लगभग पाँच छः मिनट के लिए भून लेंगे। हल्दी का कलर भी चेंज हो जाएगा और ये भुन जाएगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप घी नहीं खाते, घी में हल्दी को नहीं भूनना चाहते तो आप सरसों के तेल में बना सकते हैं, लेकिन घी में हम हल्दी को भूनते हैं तो हल्दी की कड़वाहट है वो भी दूर हो जाती है और घी में भूनने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है।
हल्दी को मैंने भून लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन की चटनी। जी हाँ, मेरे पास लहसुन की चटनी बनी हुई थी तो इसमें से तीन चम्मच के लगभग मैं इसमें लहसुन की चटनी डालूँगी। लहसुन की चटनी डालने से ना हल्दी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आपके पास है तो ज़रूर डालिएगा। यदि आपके पास लहसुन की चटनी नहीं है तो दो चम्मच लहसुन ग्रेट करके वो डाल लें। लहसुन की चटनी या लहसुन डालने के बाद हम तीन चार मिनट के लिए हल्दी को और भून लेंगे ताकि जो लहसुन का कच्चा फ्लेवर है वो दूर हो जाए और हल्दी भी अच्छे से भुन जाए। मिर्च मसाले ज़्यादा नहीं डाले जाते, आपको लाल मिर्च और नमक डालना है तो इस स्टेज पर आप लाल मिर्च और नमक डाल लीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। चटनी में मैंने सारे मसाले डाले हुए थे तो नमक मुझे कम लग रहा था, थोड़ा सा मैंने नमक डाला है। तीन चार मिनट के लिए हल्दी को और भून लिया है। अब इसमें डालेंगे अचार का मसाला। आपके पास जो भी अचार का मसाला है वो आप इसमें डाल लीजिए। अचार के जो बड़े पीस है ना उसे निकाल दें। अचार का मसाला डालने से हल्दी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है और हल्दी में ना हल्की सी खटास भी आ जाती है। जब आप ये हल्दी की चटनी खाएंगे तो ऐसा लगेगा जैसे कि आप हल्दी का अचार खा रहे हैं। दो तीन मिनट के लिए और भून लेना है। इसके ऊपर अच्छे से ऑयल या घी आ जाएगा। दो तीन मिनट बाद गैस की फ्लेम को ऑफ कर दें और ये हमारी हल्दी की चटनी बनकर तैयार है। आप इसे हफ्ते दस दिन के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, फ्रिज में बनाकर रख लें। जब आपको हल्दी खानी हो आप ये खा सकते हैं। और ये कच्ची हल्दी की चटनी आप पूरी, पराठे, चपाती किसी के साथ भी खाएंगे ना बहुत ही टेस्टी लगती है। इसके आप पराठे भी बनाकर खा सकते हैं, बच्चों को बनाकर दीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। बच्चे बड़े सभी को ये बेहद ही पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आप भी सर्दियों में कच्ची हल्दी का सेवन ज़रूर करें, ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। I hope कि ये टिप आपको यूज़फुल लगी होगी। टिप यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। देखिए सर्दियों के दिनों में हम थोड़ी देर के लिए भी रोटियां बनाकर रख लेते हैं, कैसरोल में भी रखते हैं तो रोटियां बहुत जल्दी ठंडी हो जाती है, ज़्यादा देर तक गर्म नहीं रहती, सॉफ्ट नहीं रहती है। तो इसके लिए एक सिंपल सा तरीका है कि रोटियां रखने से पहले आप कैसरोल में गर्म पानी डाल लें, एक गिलास के लगभग पानी लें, अच्छा गर्म पानी लेना है। कैसरोल में डाल दें, इसको ढककर रखेंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। दस पंद्रह मिनट बाद आप पानी निकालें, कपड़े से पोंछ लें और रोटियां रख सकते हैं। इससे रोटियां काफ़ी देर तक गर्म रहती हैं और डायरेक्ट हम कैसरोल में रोटियां रखते हैं तो रोटियों में मॉइस्चर आ जाता है, यानी नीचे की एक दो रोटी है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है, वो रोटी कोई खाना पसंद नहीं करता। तो डायरेक्ट इसमें रोटियाँ मत रखिएगा, इसमें कोई स्टैंड लगा दें या फिर टिश्यू पेपर लगा दें, फिर कपड़े में लपेट कर आप रोटियाँ रखें। इससे रोटियाँ ना ज़्यादा देर तक सॉफ्ट रहेंगी, गर्म रहेगी। हमारे जो अचार के कंटेनर होते हैं इनको अच्छे से साफ़ करने के बाद भी, यानी इनको अच्छे से धोने के बाद भी इनमें अचार की स्मेल रह जाती है, जाती नहीं है। और जब हम इन कंटेनर में और कुछ सामान भी डालते हैं तो उसमें भी अचार की स्मेल आती रहती है। तो इसकी स्मेल को दूर करने के लिए हम क्या करेंगे, हम लौंग लेंगे। आपको छः सात लौंग लेनी है, फूल के साथ ही ले लीजिए और लौंग को ना हम बर्नर पर ऐसे सेट कर देंगे। तो छः सात लौंग बर्नर पर ऐसे सेट कर देनी है। देखिए अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे। आ, कुछ सेकंड के लिए हम ऑन करेंगे, ज़्यादा देर नहीं जलाना, यानी लौंग को हम जलाएंगे नहीं। जैसे ही लौंग में आंच लग जाए फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और लौंग भुज गई है, धुआं निकल रहा है, तुरंत इसके ऊपर हम जार लगा देंगे, पूरी धुआं जार में आ जाएगी। तो ये देखिए इस तरह से आप बर्नर के ऊपर ये जार रख दें, लौंग की धुआं ना जार में आ गई है। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे, खोलना नहीं है। अब ढक्कन बंद करके इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इसकी धुआं जार में रहेगी ना तो जो अचार की स्मेल है जार में वो दूर हो जाएगी और अचार भी हमारा सेफ रहेगा। ये लौंग पूरी तरह से जली नहीं है, इनको फेंकना नहीं है। इनका यूज कैसे करना है वो देखते हैं। जैसे हम तवे पर लौंग को भूनते हैं ना, उसी तरह से ये भुनी है, तो इनको फेंकेंगे नहीं। इनके जो फूल हैं इसे आप हटा दें क्योंकि ये काफ़ी गर्म होते हैं। और जैसे सर्दी खांसी जुकाम लग जाता है, हम लौंग काली मिर्च शहद के साथ लेते हैं ना, तो आप इसके साथ थोड़ी सी काली मिर्च और मिक्स कर लें पाँच सात, और इनका पाउडर सा बना लें, पीस लें। एक चम्मच शहद लें, उसमें थोड़ा सा ये पाउडर मिक्स करके आप खा सकते हैं, खांसी में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। और देखिए जार में अभी धुआं निकल रहा है, थोड़ी देर के लिए मैंने रख दिया था और इसमें जो अचार की स्मेल थी ना वो दूर हो गई है। अब आप इसमें और कुछ सामान रखना है या अचार डालना है, आसानी से रख सकते हैं। यदि सर्दियों में आपके सर में भी खुश्की हो गई है, खुजली चल रही है, डेंड्रफ हो रहा है, तो इसको दूर करने का एक सिंपल सा तरीका है। आप सिर्फ दो चीज़ों से ये होम रेमेडी बनाकर तैयार कर सकते हैं जो डेंड्रफ को ट्रीट करेगा। इसके लिए ना आपको सरसों का तेल लेना है, तो तीन चम्मच मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। आपके पास सरसों का तेल नहीं है तो नारियल का तेल ले सकते हैं। और ये रेमेडी आप अपने हेयर के ग्रोथ के हिसाब से बना लीजिए, जितनी आपकी हेयर की ग्रोथ है ना उसके हिसाब से आप तेल डाल लें। तीन चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है, एक चम्मच नींबू का रस डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपके पास विटामिन ई के कैप्सूल हैं तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। एक विटामिन ई का कैप्सूल डाल लीजिए। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारे हेयर के लिए होम रेमेडी तैयार है। अपने सर में इसकी अच्छे से मसाज कीजिए और 15-20 मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। उसके बाद अपने बालों को धो लेंगे। तीन चार दिन बाद आप इसे रिपीट कर सकते हैं। आपके सर में खुजली चलती थी, डेंड्रफ हो रहा था, वो दूर हो जाता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। सर्दियों में डेंड्रफ होना आम समस्या है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, आज की थी मेरी ये टिप्स, मैं उम्मीद करती हूँ ये आपके भी काम आएगी। आज की वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.